Hey guys, it's kh4rb here और जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं अपने Poco F1 में पिक्सल एक्सपीरियंस का प्लस एडिशन यूज़ कर रहा हूं करंटली। एंड इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको अपने फ़ोन में Corvus OS कैसे इंस्टॉल करनी है। साथ ही साथ हम lawrun kernel को भी इंस्टॉल करेंगे, जिससे आपको बहुत ही कमाल की गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। तो गाइस, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। एक तो आपका बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए एंड दूसरा आपके फ़ोन में latest T W R P install होनी चाहिए। इसके बाद गाइस, Corvus OS को इंस्टॉल करने के लिए आपको कुछ फाइल्स की जरूरत पड़ेगी, जिन सभी के लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Corvus की वर्जन 7.5, डिसेबल फोर्स इंक्रिप्शन, यहाँ पे जो Poco F1 की लेटेस्ट फर्मवेयर फाइल है वो, यहाँ पे lawrun kernel की जो जिप फाइल है वो, एंड lawrun kernel की ये तो ए पी के है। इसके बाद आपको एक मैजिस्क मॉड्यूल भी डाउनलोड करना पड़ेगा अगर आप इसे रूट करना चाहते हैं तो। तो गाइस, जब आप ये सारी फाइल्स डाउनलोड कर लें, अपना बूट लोडर को अनलॉक करके अपने फ़ोन में T W R P install कर लें। उसके बाद का स्टेप ये है गाइस, अगर आप miui पे तो आपको वहाँ से अपना miui account हटा देना है, गूगल अकाउंट हटा देना है, ना आपके फ़ोन में जितने भी सिक्योरिटी या पासवर्ड्स हैं उन सबको भी हटा देना है। साथ ही साथ आप, आपको अपने डाटा का बैकअप भी लेना है कि अगर बीच में हमारा फ़ोन बूट लूप में फंस जाए तो हमें फ़ोन को फॉर्मेट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले गाइस हम अपने पासवर्ड को यहाँ से हटा देते हैं। हमें यहाँ से सबसे पहले अपने फिंगरप्रिंट हटाने हैं। इसके बाद जो स्क्रीन लॉक है उसको भी हटा देना है ताकि आपका फ़ोन इनक्रिप्ट ना हो। इसके बाद गाइस आपके फ़ोन में जितने भी अकाउंट्स आपको अपने सारे अकाउंट्स डिलीट कर देने हैं इसमें से। ये सारे स्टेप्स आपको miui में भी करने हैं। miui में आपको एक मी अकाउंट भी देखने को मिलेगा, आपको उसे भी हटा देना है वहाँ से पूरी तरीके से। तो गाइज अगर आपने सारे स्टेप्स कंप्लीट कर लिए हैं तो जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं, जानते हैं कि इसमें Corvus OS को कैसे इंस्टॉल किया जाए। तो गाइस सबसे पहले आपको अपना volume up button and power button दोनों को दबा के रखना है ताकि आपका फ़ोन जो है वो टी डब्ल्यू आर पी में बूट हो सके। तो मैं यहाँ पे दोनों बटन्स को दबा के रखता हूँ कुछ टाइम के लिए। यहाँ पे फ़ोन ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा ना, आपको एक वाइब्रेशन फील होगी। वाइब्रेशन फील होने के बाद आपको बटन्स को छोड़ देना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं टी डब्ल्यू आर पी के वर्जन 3.4.0.0 में आ चुका हूँ। आपको ये वर्जन का जो लिंक है वो भी आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। अगर आप लेटेस्ट टी डब्ल्यू आर पी पे नहीं है तो आपको इसमें आने के लिए आपको जस्ट इंस्टॉल पे क्लिक करना है, इंस्टॉल इमेज पे क्लिक करना है एंड नीचे दी गई फाइल से टी डब्ल्यू आर पी की लेटेस्ट फाइल को डाउनलोड करके यहाँ पे फ्लैश कर देना है। तो गाइस चलिए Corvus OS के लिए हमें सबसे पहले वाइप में जाना होगा, एडवांस वाइप में जाना होगा। यहाँ पे Dalvik, cache, system, vendor and data, इन पांच चीज़ों को सिलेक्ट करके यहाँ पे हमें स्वाइप टू वाइप कर देना होगा। इससे जो हमारी पुरानी रोम है उसकी सारी फाइल्स डिलीट हो जाएंगी। इसके बाद हम बैक जाएंगे।
बैक जाने के बाद हम इंस्टॉल पे जाएंगे। इंस्टॉल पे जाने के बाद आपको यहाँ पे पांच फाइल्स देखने को मिल रही हैं। सबसे पहले हमें Poco F1 global version 11.0.8.0 की फर्मवेयर को इंस्टॉल करना है। तो फर्मवेयर को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे फर्मवेयर इंस्टॉल हो रही है। इसके बाद का जो स्टेप है उसमें आपको बैक जाना है। इसके बाद गाइस आपको Corvus OS की official फाइल को इसमें इंस्टॉल करना है। ऐड मोर जिप्स करके आप यहाँ पे lawrun को सिलेक्ट कर लीजिए एंड यहाँ पे इसे फ्लैश कर दीजिए। तो यहाँ पे Corvus OS जो है वो आपके फ़ोन में बूट होना स्टार्ट हो चुका है। तो गाइज़ यहाँ पे जो Corvus OS है वो आपके फ़ोन में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। गाइज़ हम वेट करते हैं जब तक Corvus OS install होता है। यहाँ पे गाइस Corvus OS की जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट होने वाली है। इसके बाद आपको lawrun kernel की इंस्टॉलेशन स्टार्ट होते हुए दिखेगी। तो गाइस यहाँ पे lawrun kernel जो है वो इंस्टॉल हो रही है। एंड गाइस यहाँ पे जो lawrun kernel है वो भी इंस्टॉल हो चुकी है। ये 13.1 है जकार्टा एडिशन, जो कि एक ओवरक्लॉक बिल्ड है। इसके बाद आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे डिसेबल फोर्स इंक्रिप्शन को फ्लैश कर देना है। एंड गाइज अगर आप अपने फ़ोन को रूट करना चाहते हैं तो आप मैजिस्क को भी यहीं पे फ्लैश कर सकते हैं। जो डिसेबल फोर्स इंक्रिप्शन की फाइल है उसमें आपको मैजिस्क 20.4 इनबिल्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे जो हमारा Magisk and disable force encryption है वो दोनों फाइलें फ्लैश हो चुकी हैं। मैं फटाफट यहाँ पे डेल्विक कैच को वाइप कर देता हूँ, यहाँ पे रीबूट सिस्टम करके do not install पे क्लिक कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे हम वेट करेंगे जब तक हमारा पहला बूट स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं पोको का साइन देखने को मिल रहा है आपको। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें Corvus OS की बहुत ही अमेजिंग एनिमेशन देखने को मिल चुकी है, यानी कि जो हमारा Corvus OS है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है हमारे फ़ोन में। ये फर्स्ट बूट है, इसमें आपको तीन से पाँच मिनट लग सकते हैं। तो जब तक ये फर्स्ट बूट कंप्लीट होती है हम वीडियो को स्किप कर देते हैं। तो गाइस जो हमारी फर्स्ट बूट है वो स्टार्ट यहाँ पे हो चुकी है। यहाँ पे कंप्लीट होने के लिए हमें यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा। तो मैं फटाफट अपने फ़ोन को सेटअप कर लेता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारा फ़ोन जो है वो lawrun kernel के साथ अपने Corvus OS में बूट हो चुका है। अगर मैं आपको अपनी सेटिंग में जाके अबाउट फ़ोन में जाके यहाँ पे आपका Android वर्जन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Corvus का जो वर्जन है वो 7.5 ओमन है, जो कि एक official वर्जन है। इसके बाद अगर मैं कर्नल वर्जन आपको दिखाऊं तो यहाँ पे कर्नल वर्जन जो है वो lawrun 13.1 है, जो कि जकार्टा एडिशन है, ये एक ओवरक्लॉक्ड वर्जन है। तो गाइज़ यही थे सारे स्टेप Corvus OS को इंस्टॉल करने के। इसको इंस्टॉल करने के बाद गाइज़ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक APK फाइल का भी मैंने लिंक दिया है, आपको जो वो APK फाइल है उसको भी इंस्टॉल कर लेना। आपको अपने फाइल्स में जाना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि lawrun की जो फाइल है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो मैंने इसे पहले इंस्टॉल कर लिया है। आपको इसे इंस्टॉल करने के बाद इसमें आप lawrun kernal की प्रोफाइल्स को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे आपको lawrun kernal के ऊपर पूरा कंट्रोल मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ से आप चार्जिंग स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो गाइज़ यही थी सारी वीडियो Corvus OS के इंस्टॉलेशन को लेके। एंड साथ ही साथ मैंने इस वीडियो में आपको lawrun kernal को कैसे इंस्टॉल करना है उसके बारे में भी बता दिया है। अगर आपको इन दोनों चीज़ों से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। ये गेमिंग सेंट्रिक रोम है, मैं इसका एक डेडिकेटेड गेमिंग रिव्यू भी करने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं अपने ओवरव्यू भी दूंगा इस रोम के बारे कि आप इसे डे टू डे में यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, तो आप उन दोनों वीडियोज़ का वेट कर सकते हैं। एंड गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और आप ऐसे ही फ्यूचर में अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।
Yeah.